हेलो Crypto currency मार्केट के योद्धा, उम्मीद कर रहा हूं आप अच्छे होंगे भाई, खुश होंगे तगड़े जबरदस्त तरीके से। आपको जो बाइंग कराई है ना, ये इस बाइंग में मेरे को खुद को मजा आ गया जो मैंने टेलीग्राम में दिखाया, और आपको भी आपके Portfolio का एल्गोरिदम सेट हो गया होगा। आपके Portfolio का एल्गोरिदम मैंने सेट करा दिया था बाइंग करा के। अब मेरे यूट्यूब का आप करा दो, वीडियो को लाइक करके, ज्यादा से ज्यादा एंगेजमेंट दिखा के, कॉमेंट करके। भाई अगर प्रॉफिट हो रहा है ना मेरे भाई, इस वक्त आप प्रॉफिट कर रहे हो तो समझ लिया ठीक रास्ते पे। अगर अभी भी आप लॉस कर रहे हो ना मेरे भाई, तो थोड़ा सा अपनी टेक्निक्स में, अपनी एजुकेशन में, थोड़ा सा अपने आप में रिफॉर्म लेके आओ मेरे भाई। सोचने का, समझने का तरीका थोड़ा सा चेंज करके देखो। इस टाइम कोई नेगेटिव बात करेंगे नहीं, क्योंकि नेगेटिव पिछली साल पूरी रही है मेरे भाई। बहुत हौसलों से बढ़े हैं, बहुत योद्धाओं बोल बोल के हम ऊपर बढ़े हैं, तो समझ लेते हैं मार्केट क्या चल रही है। देखो मैंने 21,300 बोला था, मैं कहा 21,000 के आसपास से मार्केट बढ़ेगी, वहां से मुझे लगता है बढ़िया सपोर्ट बैठा हुआ है। आपको altcoin बाय करा रहा था, खुद मैं बाय कर रहा था, वही altcoin देखो कितने बढ़िया पंप हो रहे हैं। मार्केट पैनिक में थी जब 21,000 डॉलर के आसपास Bitcoin पहुंचा था ना अभी परसों 3 दिन पहले, उस टाइम सारे नेगेटिव लोग हो रहे थे कि 19,000 जाएगा नहीं जाएगा, हम लॉस में आ गए, ये आ गए, सबके लॉस रिकवर हो चुके हैं मेरे भाई। और अभी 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 रुको, अभी लॉस रिकवर नहीं हुए हैं, लॉस तो मतलब रिकवर हो गए हैं, अब प्रॉफिट होना स्टार्ट होगा मेरे भाई। altcoin में पैसा आएगा, Bitcoin को जरा जाने दो साइडवेज मेरे भाई। अभी Bitcoin ने क्या लिया, एकदम पंप कर दिया। मुझे याद है, मुझे याद है जब अभी Bitcoin एक महीने पहले फ्राइडे को इतनी तेज बढ़ा करता था रात को, फ्राइडे और सैटरडे को, आपको भी याद है ना भाई, लिख देना कमेंट बॉक्स में। फ्राइडे सैटरडे बहुत तगड़ा पंप मार्केट में आया करता था और संडे को रुका करता था थोड़ा सा, फिर मंडे से दोबारा स्टार्ट हो जाया करती थी सारी चीज, है ना। ऐसा ही मैं कुछ अब देखता हुआ पा रहा हूं। देखो एक बारी में तो Bitcoin तोड़ेगा नहीं, 25,000 का यार साइकोलॉजिकल भी रेजिस्टेंस है और वैसे भी एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है पच्चीस हजार, पच्चीस हजार पांच सौ का। तो एक दो दिन जरा साइडवेज जाने दो मार्केट को, उसके बाद मार्केट ट्राई करेगी, फिर ऊपर जाएगी। हो सकता है एक दो बार में ऊपर ना जाए, टकरा के 25,000 से थोड़ा सा नीचे आ जाए, एक दो बार ऐसे साइडवेज में जाए, उसके बाद दोबारा से 27,000 डॉलर की, क्योंकि छब्बीस से ना, छब्बीस से लेके 28 तक और 29 तक ना मार्केट में इतना ज्यादा वॉल्यूम है नहीं, मार्केट एकदम एक ही कैंडल बनेगी वहां तक, रॉकेट की तरह से चली जाएगी। फिर जो हैवी रेजिस्टेंस है वो 30,000 डॉलर के आसपास है। तो 25,500 वाला जो एरिया है ना, इसे टूटने दो एक बार मेरे भाई, मजा आ जाएगा। एक बार में मुझे लगता नहीं है कि भाई अब Bitcoin 21,000 डॉलर से चला यार, 3,000 डॉलर एटलीस्ट पंप हो चुका है, थोड़ा सांस तो वो लेगा, है ना। उस सांस में क्या होगा ना, वो जब सांस लेगा तो जो इसके छोटे छोटे प्यादे हैं ना, जो altcoin है वो पंप होने लगेंगे मेरे भाई। आपके जो altcoin है स्पॉट वॉलेट में उन्हें होल्ड करो। अच्छा एक कॉइन और अकुमुलेट कर सकते हो मेरे कहने पे, करंट प्राइस मार्केट पे आप फाइव सेवन परसेंट एस एल के साथ डीगो कॉइन को बाय कर सकते हो। डीगो जो मुझे देख रहा है, जो भाइयों का रह गया है ना, अभी बचे हैं, तो थोड़े बहुत Portfolio में अपना डीगो कॉइन बाय कर सकते हो मेरे भाई, ठीक है। अभी, अभी altcoin में सिर्फ ही थोड़ी बहुत बाइंग बनाने को बोल रहा हूं, अदरवाइज मैं इस टाइम सजेस्ट नहीं करूंगा कि कोई कॉइन में आप बाइंग करो, क्योंकि बाइंग हमने जब करी है जब सब पैनिक में थे और हम अब प्रॉफिट में हैं। इस वक्त हमारा प्रॉफिट बुकिंग करने का टाइम है, लेकिन अभी प्रॉफिट बुक नहीं करना है। क्यों नहीं करना है उसका एक रीजन बता देता हूं कि थोड़ा सा हमें इंतजार करना है, ऐसे लगा के रख देना है।
खुद हिट होगा एसएल तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और हमें अपने जाके भैया सेल नहीं करना है अभी जाके, उसका एक रीजन है क्योंकि अभी altcoin में मैं रैली तगड़ी देख सकता हूँ, क्योंकि Bitcoin भाई जब पच्चीस हजार पहुंचा है ना, अब थोड़ा साइडवेज जाएगा ना तो वो Bitcoin का पैसा निकल के ना दोबारा डोमिनेंस फिर इधर को इधर की ओर आ जाएगी आपके altcoin की तरफ। तो भाई जो मीम कॉइन है छोटे छोटे उन्हें भी थोड़ा बहुत ग्रैब कर सकते हो आप। अब मैं करंट प्राइस पे सजेस्ट नहीं कर रहा था, करूं करना चाहूंगा आपको, लेकिन फिर भी जिन भाइयों के पास पड़े हैं थोड़ा सा रिस्की है तो ले सकते हैं। देखो दो हफ्ते जो पेन दिया था ना Bitcoin ने, वो एक ही कैंडल में क्लोज कर, एक ही कैंडल में दूर कर दिया। भाई मार्केट ऐसी है ये क्रिप्टो मार्केट, इस पर थोड़ा सा भरोसा, इस पर थोड़ा सा पेशेंस आपको दिखाना होगा। इतने साल से इतने साल से मार्केट में टिके हुए हैं मेरे भाई, इसी तरह से आप टिकते रहिए, सीखते रहिए, लर्निंग करते रहिए और अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाना स्टार्ट करो। अपॉर्चुनिटीज मिलती है मार्केट में, जब दुनिया बुल हो रही होगी ना इस टाइम, आपको इस टाइम बुल नहीं होना है मेरे भाई। इस टाइम ना आपको बड़े स्मार्ट तरीके से सोचना है, जो नीचे बाइंग करी हुई है उसको सेल आउट हम कहाँ करें जिससे हमें ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट मिले, है ना। अभी मत करना प्रॉफिट बुकिंग, अभी तो altcoin में और तगड़ा रैली आपको देखने को मिलेगी, लेकिन स्टॉप लॉस लगाना मत भूलना अपनी बाइंग से पांच सात परसेंट मार्केट रिट्रेस करे, सोच लीजिए फेक पंप हो गया बाई चांस, तो भैया हम प्रॉफिट में ही बाहर निकले। स्ट्रेटेजी क्लियर होनी चाहिए आपकी, स्ट्रेटेजी में डाउट नहीं होना चाहिए, अपने Portfolio को हमेशा अच्छे से मैनेज करना आना चाहिए। होने चाहिए यूएसडीटी भी, होने चाहिए altcoin भी, होने चाहिए Bitcoin भी। समझ रहे हो ना बात को भाई? इतना समझाने के बावजूद इतना ज्यादा समय आप सभी लोगों के लिए मैं दे रहा हूँ, टेलीग्राम पे भी दे रहा हूँ, यूट्यूब पे भी दे रहा हूँ, तो भाई डेफिनेटली मदद होनी चाहिए और आपको भी ये चीज़ समझनी चाहिए मेरे भाई। ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब। और मेरे भाई लाइक सब्सक्राइब तो मांगते हैं यार, अच्छा भी नहीं लगता है, आप इतना सपोर्ट दिखा रहे हो दिल से, उसी चीज़ के लिए धन्यवाद। मार्केट बढ़िया है मेरे हिसाब से, altcoin बढ़ेंगे। इक्कीस हज़ार तीन सौ का जो मैंने पहले बताया हुआ था कि भैया ऐसा ऐसा देखने को मिल सकता है आपको, एग्जैक्ट वही सारी चीज़ हुई है। अभी मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं अपनी बड़ाई कर रहा हूँ, कुछ कर रहा हूँ, ये सारी चीज़ चार्ट में हमें देखने को मिल रही थी, सेंटीमेंट में हमें देखने को मिल रही थी, है ना। इसी वजह से हमने आपको बताने की कोशिश करी और बाई चांस वो चीज़ ठीक भी हो गई है भाई। और हो जाती है यार एक्सपीरियंस, इस चीज़ को कहते हैं ना, एक्सपीरियंस को आप खरीद नहीं सकते हो यार। एक्सपीरियंस ना आदमी के एक्सपीरियंस के तौर पे आदमी के जज्बात चलते हैं, आदमी के इमोशन चलते हैं, आदमी की ट्रेडिंग मतलब नॉलेज, सारी चीज़ जुड़ जाती है जब एक एक्सपीरियंस के तौर पर हम चीज़ देखते हैं। तो bye take and be safe, crypto जिंदाबाद। क्विक अपडेट रख रहा हूँ, उसके बावजूद भी पांच मिनट की वीडियो खींच चुका हूँ। क्यों खींच चुका हूँ उसका एक रीजन है, क्योंकि मार्केट ना पच्चीस डॉलर पच्चीस डॉलर की बढ़ रही है ना, तो एक्साइटमेंट ना अपना पंप हो रहा है, एक्साइटमेंट। लेकिन हमें एक्साइटमेंट पे नहीं आना है, हमें होश से सारे सवाल लेने हैं। फिलहाल मार्केट में पॉजिटिव रहो और जो फीलिंग आ रही है ना अच्छी वाली, हैप्पीनेस वाली, उसे लेते रहो भाई। डोपामिन को रिलीज करते रहो बॉडी में और सेटिस्फेक्शन वाली फीलिंग लेते रहो। Bye take care and be safe, crypto जिंदाबाद। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना है। हालत देख लेना मेरी कैसी है, बट मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं बुरा भी लगूँ ना आप सभी के सामने, अपडेट आनी चाहिए सबसे बढ़िया, मेरा मोटिव ये है। Bye take care and be safe, crypto जिंदाबाद। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मेरे भाई। बाय, क्रिप्टो जिंदाबाद, योद्धाओ।